Hello everyone, welcome to exam forum. Exam forum के आज इस वीडियो में हम railway NTPC CBT 2 तथा Group D परीक्षा के लिए स्पेशल Current Affairs की सीरीज शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम पिछले एक साल के सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस डिटेल में जो कि टीसीएस पैटर्न पर आधारित होंगे इस सीरीज में हम कवर करेंगे। ये है इस सीरीज का पहला वीडियो। इसके बाद आपको कई सारे वीडियो मिलने वाले हैं जिसमें हम पिछले एक साल के सभी महत्वपूर्ण Current Affairs क्वेश्चंस को कवर करेंगे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, रेलवे परीक्षा में जो Current Affairs के क्वेश्चंस होते हैं पिछले एक या डेढ़ साल पुराने होते हैं, तो इसी बात को हम ध्यान में रखते हुए सभी क्वेश्चंस डिटेल में कवर करेंगे जो कि पिछले एक साल पुराने होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं अब आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन है, भूटान देश ने अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान जिसका नाम है नगदग पेल गी खोरोलो से किसे सम्मानित किया है? तो जो भूटान देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जिसका नाम है नगदग पेल गी खोरोलो, ये पुरस्कार दिया गया है भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है सी। अब तक की भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को टोटल नौ देशों का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिल चुका है। ये नौ देश कौन-कौन से हैं? सऊदी अरेबिया, अफगानिस्तान, फिलिस्तीन, यूएई, रूस, मालदीव, बहरीन, यूएस तथा भूटान, जिसमें से लेटेस्ट है भूटान देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान। जो भूटान देश है इसकी राजधानी है थिम्पू, यहाँ की राजभाषा है जोटखा, यहाँ के प्रधानमंत्री हैं लोटे सेरिंग और भूटान की मुद्रा है डुलत्रम, जो कि सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछी जाती है। भूटान जो कि भारत का एक पड़ोसी देश भी है। अगला क्वेश्चन है, ओलंपिक लॉरेल पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? तो ओलंपिक लॉरेल पुरस्कार 2021 दिया गया है मोहम्मद यूनिस को। मोहम्मद यूनिस जो कि बांग्लादेश के एक व्यक्ति हैं, इनको ये पुरस्कार विकास के लिए खेल में उनके व्यापक कार्य के लिए दिया गया है। जो ओलंपिक खेल हैं, यहाँ से आपको दो क्वेश्चन याद रखना है। टोक्यो ओलंपिक 2020 जिनका आयोजन किया गया इस साल 2021 में कोरोना की वजह से। तो जो ओलंपिक खेल हैं दो प्रकार के होते हैं, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल तथा शीतकालीन ओलंपिक खेल। ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल 2020 का आयोजन किया गया 2021 में जापान की राजधानी टोक्यो में। इसके चार साल बाद यानी कि 2024 में आयोजन किया जाएगा फ्रांस की राजधानी पेरिस में। फिर 2028 में अमेरिका के लॉस एंजलिस शहर में, जबकि 2032 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा ऑस्ट्रेलिया के ब्रिस्बेन शहर में। इसी प्रकार से शीतकालीन ओलंपिक खेल 2022 का यानी कि अगले साल आयोजन किया जाएगा चीन की राजधानी बीजिंग में, और 2026 के शीतकालीन ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जाएगा इटली के मिलान तथा कोर्टिना शहरों में।
अगला क्वेश्चन है, international business book of the year का अवार्ड किसे दिया गया है? तो international business book of the year का अवार्ड दिया गया है दो लोगों को, नितिन राकेश तथा जेरी बिंड को। इनको यह पुरस्कार इनकी पुस्तक transformation in the times of crisis पुस्तक के लिए दिया गया है। तो इस पुस्तक का नाम भी आपको याद रखना है। इसी प्रकार से आपको दो अन्य पुस्तकों के नाम याद रखना है जो कि सबसे ज़्यादा चर्चा में हैं। ये पुस्तकें कौन-कौन सी हैं? पहली पुस्तक है वन अरेंज्ड मर्डर, दूसरी है फोर हंड्रेड डेज। ये दोनों पुस्तकें जो हैं चेतन भगत के द्वारा लिखी गई हैं। अगला क्वेश्चन है, पुणे स्थित सेना खेल संस्थान आर्मी स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट स्टेडियम का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो पुणे स्थित सेना खेल संस्थान का जो स्टेडियम था इसका नाम बदलकर कर दिया गया है नीरज चोपड़ा स्टेडियम। तो यहाँ से क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है कि नीरज चोपड़ा स्टेडियम किस शहर में स्थित है? तो उत्तर होगा पुणे, महाराष्ट्र में। नीरज चोपड़ा को आप सभी लोग जानते हैं। नीरज चोपड़ा जो कि एक जोवेनियल थ्रोवर हैं, यानी कि भाला फेंक खिलाड़ी हैं, जिन्होंने टोक्यो ओलंपिक 2020 में 87.5 मीटर भाला फेंक कर भारत के लिए स्वर्ण पदक जीता है। हाल ही में नीरज चोपड़ा को बाइजू कोचिंग तथा Tata AI life insurance company ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। इसके साथ ही साथ एक क्वेश्चन और आपको याद रखना है, जो भारत का सबसे बड़ा खेल पुरस्कार है जिसका नाम है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, जिसका पहले नाम हुआ करता था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। इसी साल इसका नाम बदलकर इसका नया नाम कर दिया गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार, जो कि भारत में खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है। इस साल मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार टोटल 12 खिलाड़ियों को दिया गया है, जिनमें से एक खिलाड़ी हैं नीरज चोपड़ा। अब यहाँ से आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा कि निम्न में से किस खिलाड़ी को भारत का सर्वोच्च जो खेल पुरस्कार है दिया गया है या फिर नहीं दिया गया है। तो ये हैं सभी बारह खिलाड़ी जिनको इस साल का मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये बारह खिलाड़ी कौन-कौन से हैं? नीरज चोपड़ा, रवि दहिया, पी आर श्रीजेश, लवलीन बोरगोहेन, सुनील छत्री, मिताली राज, प्रमोद भगत, सुमित अंतिल, अवनी लेखरा, कृष्णा नागर, मनीष नरवाल, मनप्रीत सिंह। ये सभी खिलाड़ी किस खेल से संबंधित हैं ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान यानी कि नेशनल पार्क कौन बन गया है? तो सैटेलाइट फोन से लैस होने वाला भारत का पहला नेशनल पार्क बन गया है काजीरंगा नेशनल पार्क, जो कि असम राज्य का एक नेशनल पार्क है। सैटेलाइट फ़ोन से मतलब है कि ये जो पार्क है इसको सैटेलाइट से कनेक्ट कर दिया गया है। अगर यहाँ पर कोई शिकारी पशुओं को मारता है तो उसको सैटेलाइट के माध्यम से कैच कर लिया जाएगा, यानी कि उसकी तस्वीर को खींच लिया जाएगा, जिसके खिलाफ उसके बाद में कार्रवाई भी की जाएगी। अब आपको यहाँ से एक क्वेश्चन याद रखना है, जो काजीरंगा नेशनल पार्क है ये यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल में भी शामिल है और ये एक सींग वाले गैंडे के लिए विश्व प्रसिद्ध है। क्वेश्चन यहीं से पूछा जाता है कि जो काजीरंगा नेशनल पार्क है किस जानवर के लिए प्रसिद्ध है, तो यह एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। जो काजीरंगा नेशनल पार्क ये असम राज्य में स्थित है और असम राज्य में वर्तमान में टोटल सात राष्ट्रीय उद्यान हैं। ये सात राष्ट्रीय उद्यान कौन कौन से हैं? मानास राष्ट्रीय उद्यान, नामेरी राष्ट्रीय उद्यान, ओरांग राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, डिब्रू सैखोवा राष्ट्रीय उद्यान। और हाल ही में 2021 में दो लेटेस्ट राष्ट्रीय उद्यान बने हैं असम राज्य में। ये कौन कौन से हैं? रायमोना राष्ट्रीय उद्यान तथा देहिंग पटकई राष्ट्रीय उद्यान। असम राज्य जो जो कि भारत का एक पूर्वोत्तर राज्य है। असम राज्य के वर्तमान में राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्व शर्मा। जो हेमंत बिस्व शर्मा हैं ये वर्तमान में भारतीय बैडमिंटन एसोसिएशन के प्रेसिडेंट भी हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत अपने पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस को किस रूप में मनाया है? पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस यानी कि 15 अगस्त 2021। तो भारत ने अपने पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस यानी कि 15 अगस्त 2021 को आज़ादी का अमृत महोत्सव के रूप में मनाया है। अब जो मैं क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में 100% पूछा जाएगा। क्वेश्चन क्या है कि गणतंत्र दिवस रिपब्लिक डे परेड 2022 के लिए भारत ने मुख्य अतिथि के तौर पर किसे बुलाया है? तो रिपब्लिक डे परेड 2022 यानी कि जो 26 जनवरी 2022 को इंडिया गेट के सामने परेड होगी, उस परेड में भारत ने मुख्य अतिथि चीफ गेस्ट के रूप में बुलाया है पांच मध्य एशियाई देशों के राष्ट्रपति को। फाइव सेंट्रल जो एशियाई देश हैं इनके राष्ट्रपति को बुलाया है। ये पांच मध्य एशियाई देश कौन-कौन से हैं? कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, तजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान तथा उज्बेकिस्तान। तो इन देशों के जो राष्ट्रपति हैं ये गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी 2022 की परेड की मुख्य अतिथि होंगे। ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको रट लेना है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना ने दुनिया के सबसे ऊंचे मोबाइल एयर ट्रैफिक कंट्रोल, जिसे हम एटीसी टावर के रूप में जानते हैं, तो दुनिया का सबसे ऊंचा mobile air traffic control ATC tower कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये भारतीय वायुसेना के द्वारा भारत के केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में स्थापित किया गया है, यानी कि इस क्वेश्चन का सही आंसर है डी। अब आपको लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश से कुछ क्वेश्चन याद रखना है, जैसे 2021 में ही दुनिया के सबसे ऊंचे मूवी थिएटर का उद्घाटन किया गया है लद्दाख में। दुनिया की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क जिसकी ऊंचाई है 19,300 फीट ऊंचाई, ये बनाई गई है पूर्वी लद्दाख के उमलिंगला दर्रे में। और ये जो सड़क है इसको Guinness book of world record भी हासिल हुआ है। तो आपको याद रखना है दुनिया की सबसे ऊंची सड़क बनाई गई है लद्दाख के उमलिंगला दर्रे के पास। हाल ही में जो जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय था इसका नाम बदल दिया गया है। अब जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय का नाम बदलकर कर दिया गया है जम्मू और कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय, इसमें लद्दाख शब्द जोड़ दिया गया है। जो लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश है इसने ये बताया है कि हम 2025 तक ऑर्गेनिक स्टेट बन जाएंगे। तो लद्दाख ने ऑर्गेनिक स्टेट बनने के लिए सिक्किम राज्य के साथ समझौता किया है। सिक्किम राज्य जो कि भारत का पहला ऑर्गेनिक स्टेट है। जो लद्दाख है भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है। हाल ही में लद्दाख ने हिम तेंदुए को अपना राजकीय पशु तथा काली गर्दन वाली क्रेन को अपना राजकीय पक्षी घोषित किया है। लद्दाख में पहला लद्दाख का केंद्रीय विश्वविद्यालय खोला जाएगा जिसका नाम होगा सिंधु केंद्रीय विश्वविद्यालय। जो सिंधु केंद्रीय विश्वविद्यालय है ये लद्दाख का पहला तथा एकमात्र विश्वविद्यालय है जो कि सिंधु नदी के नाम पर खोला जाएगा। और भारत में ऐसा पहली बार होने जा रहा है कि किसी भी विश्वविद्यालय का नाम, किसी भी यूनिवर्सिटी का नाम किसी नदी के नाम पर रखा गया हो। तो आपको याद रखना है लद्दाख का पहला केंद्रीय विश्वविद्यालय सिंधु केंद्रीय विश्वविद्यालय के नाम से खोला जाएगा। लद्दाख की राजधानी है लेह। लद्दाख में दो जिले हैं सिर्फ, ये दो जिले कौन-कौन से हैं? लेह तथा करगिल। वर्तमान में लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के उपराज्यपाल हैं राधा कृष्ण माथुर। जो लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश है ये जम्मू कश्मीर राज्य से अलग होकर 31 अक्टूबर 2019 को नया केंद्र शासित प्रदेश बना था। अब मैं जो क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ, ये क्वेश्चन पूछा गया था rrb NTPC के CBT two one CBT one exam में सात जनवरी को पहली शिफ्ट में। क्वेश्चन क्या था कि वर्तमान में भारत में कुल कितने राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेश हैं? तो वर्तमान में भारत में कुल 28 राज्य तथा 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। ये क्वेश्चन rrb NTPC के सीबीटी सीबीटी वन एग्जाम में पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने तमिल थाई वजदू को अपना राज्य गीत घोषित किया है? तो हाल ही में तमिल थाई वजदू को अपना राज्य गीत यानी कि स्टेट एंथम घोषित किया है तमिलनाडु राज्य ने। जो तमिल थाई वजदू है ये वर्तमान में पुडुचेरी केंद्र शासित प्रदेश का भी आधिकारिक राजकीय गीत है। इसी प्रकार से भारत के दो अन्य राज्य हैं जिनका अपना राजकीय गान है, कौन कौन सा? जया भारत जनजिया तनु जते, जो कि कर्नाटक राज्य का है। इसी प्रकार से वंदे उत्कल जननी उड़ीसा राज्य का आधिकारिक राज्य गान है। यहाँ पर बात की गई है तमिलनाडु राज्य की। तमिलनाडु राज्य की राजधानी है चेन्नई। यहाँ के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन, राज्यपाल हैं आर एन रवि। तमिलनाडु राज्य का नृत्य है भारतनाट्यम। यहाँ से क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जाता है कि भारतनाट्यम भारत के किस राज्य का नृत्य है, तो उत्तर होगा तमिलनाडु राज्य का। अगला क्वेश्चन है, हर साल विश्व हाथी दिवस वर्ल्ड एलिफेंट डे कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन NTPC cbt 1 में पूछा गया था, करीब करीब दो से तीन शिफ्ट में दो क्वेश्चन पूछे गए थे, विश्व हाथी दिवस तथा अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस, ये दोनों क्वेश्चन पूछे गए थे सीबीटी वन एग्जाम में। साथ ही साथ विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस भी सीबीटी वन एग्जाम में पूछा गया था। तो एक एक करके देख लेते हैं। हर साल विश्व हाथी दिवस यानी कि वर्ल्ड एलिफेंट डे मनाया जाता है 12 अगस्त को। 12 अगस्त वही दिन है जिस दिन हम अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस इंटरनेशनल यूथ डे भी मनाते हैं। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस जो कि हर साल 29 जुलाई को मनाया जाता है। विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस world book and copyright day हर साल मनाया जाता है 23 अप्रैल को। ये तीनों दिवस NTPC cbt 1 में करीब करीब दो से तीन शिफ्ट में पूछे गए हैं, तो आपको याद रखना है। विश्व हाथी दिवस 12 अगस्त को, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस 29 जुलाई को, विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस 23 अप्रैल को। अगला क्वेश्चन है, अलाइन पैच ग्लोबल विजन पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? तो ये पुरस्कार जो है पहली बार दिया गया है, इसलिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको याद रखना है। पहला अलाइन पैच ग्लोबल विजन पुरस्कार दिया गया है दुनिया की दो महिलाओं को, जिनमें से एक है भारत की गीता मित्तल। गीता मित्तल जो कि जम्मू कश्मीर न्यायालय की पूर्व मुख्य न्यायाधीश भी हैं।
अगला क्वेश्चन है, देश के मेंटर्स कार्यक्रम के लिए दिल्ली सरकार ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया है? तो हाल ही में दिल्ली सरकार ने देश के मेंटर्स कार्यक्रम के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है एक्टर सोनू सूद को। और अभी कोई एग्जाम हुआ था उसमें क्वेश्चन ये पूछा गया था कि जो देश के मेंटर्स कार्यक्रम है ये किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया है? तो देश के मेंटर्स जो कार्यक्रम है ये दिल्ली सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। अगला क्वेश्चन है, यूनेस्को गुइलेर्मो कैनो विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? ये अब तक की दो से तीन परीक्षाओं में पूछा जा चुका है। तो यूनेस्को, जिसे हम गुइलेर्मो कैनो विश्व प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार कहते हैं, ये 2021 का दिया गया है मारिया रेसा को। मारिया रेसा जो कि फिलीपींस देश की पत्रकार हैं। अब यहाँ से दो तीन क्वेश्चन याद रखना है। विश्व खेल पत्रकार दिवस हर साल मनाया जाता है दो जुलाई को, जबकि विश्व पत्रकारिता स्वतंत्रता दिवस हर साल मनाया जाता है तीन मई को। और जो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 है, इसमें भारत की रैंक है 142। यहाँ पर बात की गई है मारिया रेसा की, तो मारिया रेसा से आपको एक क्वेश्चन और याद रखना है। क्वेश्चन क्या है? जो 2021 का नोबेल शांति पुरस्कार है ये दो लोगों को दिया गया है, जिनमें से एक महिला है मारिया रेसा। तो आपको याद रखना है नोबेल शांति पुरस्कार 2021 मारिया रेसा जो कि फिलीपींस देश की हैं, और दूसरे व्यक्ति हैं दिमित्री मुरातोव जो कि रूस देश के हैं। इन दोनों को नोबेल शांति पुरस्कार 2021 दिया गया है। आप ये जो फोटो में देख पा रहे हैं ये हैं मारिया रेसा जो कि फिलीपींस देश की पत्रकार हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें मैंने क्वेश्चन बहुत ही कम कवर किया है। इसके बाद जो हमारे वीडियो आएंगे उनमें मैं क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा कवर करूंगा। तो अब आपके लिए क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या है, मिस यूनिवर्स 2021 का ताज किसे पहनाया गया है या मिस यूनिवर्स 2021 कौन बनी है? इसका जो राइट आंसर है आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देना होगा। आपको वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने सभी दोस्तों के साथ जो railway, NTPC या Group D की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। और आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप अगला वीडियो किसी भी स्पेशल टॉपिक पर देखना चाहते हैं Current Affairs से रिलेटेड, तो आप उस टॉपिक का नाम लिख दीजिए, मैं उस टॉपिक पर अब आपको वीडियो ज़रूर बना के दूंगा। साथ ही साथ आज से आपको डेली हमारा वीडियो मिलेगा शाम को, तो आप इस चैनल पे अगर अभी नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए। तो so finally thanks for watching exam forum.